पब्लिक टीवी आपकी आवाद संबल में SGM काराले के बाहर एक महिला ने करीब एक घंटा तक हाई वोल्टिस ड्रामा किया आरोप है कि पट्टे में नामदर्ज होने के बाद भी महिला को जब पट्टा नहीं मिला तो SGM काराले पर जम कर हंगामा किया यहीं नहीं SGM को चोड़ चोड़ कहकर पूरा ड्रामा रच डाला हलाकि बाद में पुलिस प्रशासन के समझाने पर पीडित महिला आश्वासन पर घर वापस लोट गई आपको बता दें कि संबल जिले के हयात नगर थाना च्छेत के गाउं सोंधन निवासी महिला आश्वा अपनी पती के साथ आज SGM संबल डीपेंटर यादव के काराले पर पहुंची और जब SGM ने महिला की नहीं सुनी तो वो अपना आपा को बैठी और काराले के बाहर हम बार के ही बेड़ों मेरे बेजिती योगी जिला अधस्य कह रहे हैं हम जब हैं तो मेरे आदमी को कह रहे हैं चूप कौन करा है यह एडियम साहिब हमको हम बोले तक कह रहे है कि लेडिस पुलिस बुला दूंगा यह खुद चोर है इस कागज में साइन किये एलान को किस चीज के क्या समथ्या हैं कि हमारे समस्या मेरे पठे कट गई और हमारे पते नहीं दे रहे हैं यह नहीं लekना लेटा सोर दोन में जाकर निर्ष रही है Bentitte जी निकाल दूँग कि मैं यह बहुत बड़ा घुसकोर है यह एडियम्बी घुसकोर है दूसरा के बोलेगा मन धन से काम करना बल से यह हम पे बल दिखा रहा है रासन के समस्या का बार-बार अधरकाट हटा देते हैं आज एक महिला आई थी जनता दर्सन में जो पट्टे के समद्ध में अपने शिकायद कर रही थी उसकी पहले भी जाच कराई गई थी और उस मामले में लेकपाल को बुलाए भी गया था मौके पे अभी लेकपाल ने बताये कि इनका जिस जिगा पर पट्टा हुआ है उस पर नहीं लेना चाहते हैं कोई दूसरी भूम जो दूसरे के नाम के पट्टा है उसको एलेना चाहते हैं तो इस वज़े से जो है उनको असंतुष्टी है और नेमानशार उनको जो है जब तक पट्टा ने रस्ट नहीं हुआता दिया नहीं जा सकता